ओम सिरी गनी साइनमा दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 दिसंबर सौंबार की रासी फल के बारे में कि इहां दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तो साथिसाथ उन्नती से संबंदित किसी सुब समाचार की आज आज आपको प्राप्ती होगी आद्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यार्ती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका पैयनाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तों साति सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता और प्रतीबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दुंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिन चरिया वे आदतों का विशेश रूप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्ने आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सबी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे किरिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टिदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंधियों से संबंध खराब होने की भी संभवना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है सावधान रहे साथिसाथ आर्थिक मामलों में भी सावधानी बरतने की आपको आवश रखता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़े युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रिकार का समझोता ना करें साथि साथ आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक हैं कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रभाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लि सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजर्गों के स्वास्थ का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता है साथे साथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी य इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रखकर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छ भिकता रहेगी पती-पत्नी के बीच संबंद मदूर रहेंगे प्रंतु संतान का कोई जिद्दीपन या नकारातमक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोर्शन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयूग मिलेगा साति सात कार्य विस्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परंतु उस योजना पर पूरह परिक्षन जरूर करें साति सात नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सा आसानी से बन सकते हैं परन्तु के इमामलों में आपका स्वाविमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची रावना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावर्शक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण वहवसाइक आज लीक हो सकती है करमचारियों की गति विदियो पर आज आप नजर रखें परन्तु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एका गर्चित रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला ह दोस्तों अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं साथी साथ जादा गरिष्ट वे तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से समंदित समस्यां उत्पन हो सकती हैं इसलिए आप सुपाच्य आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदीशे निर्वत रहोने के बाद भगवान भूले नात को तिल और जो अर्पित करें और शाति साथ माम मिर्तुन्जे मंतर का 108 बार रुद्राक्ष की माला से जाप करें जादोस्तों ऐसा करने से भगवान भूले नात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रहे हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार रहें भगवान भू कर्णाव C